Hello friend, welcome back. यहाँ पर जिस वीडियो में yamaha कंपनी की लेटेस्ट लॉन्च r three का comparison K T M R C three ninety के साथ करने वाले हैं। इस वीडियो में आपको ये बताएंगे इन दोनों बाइक्स में क्या डिफरेंस मिल जाता है, प्राइसिंग में कितना डिफरेंस है। हालांकि प्राइस में सबसे बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है, तो कितना प्राइस में डिफरेंस है, फीचर्स में कितना डिफरेंस है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। हालांकि r three का कंपेरिजन मैंने Aprilia R S four five seven के साथ भी किया है, तो अगर आप उसके बीच में कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो उसके पहले वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं। आइए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। यहाँ पे सबसे पहले बेसिक पॉइंट से स्टार्ट करेंगे, कौन कौन से आपको कलर ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप yamaha कंपनी की r three latest model लेते हैं तो इसमें आपको दो का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आपको आइकन ब्लू और yamaha ब्लैक मिल जाता है। लेकिन वहीं अगर आप K T M R C three ninety लेते हैं तो इसमें भी आपको फिलहाल केवल दो का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आपको K T M factory racing blue और दूसरा आपको K T M electronic orange मिल जाता है। तो दोनों में दो दो का ऑप्शन मिल जाते हैं। बाकी जो लुक और डिजाइनिंग है उसको आप यहाँ पे एक बार देख सकते हैं। जो r three है इसमें आपको ट्विन हेडलैम्प सेटअप देखने को मिल जाता है। फ्रंट में आप देख सकते हैं, जहाँ पे फ्रंट में बड़ा सा वाइजर भी आपको मिल जाता है। वहीं अगर साइड से लुक देखते हैं तो यहाँ पे आपको साइड में r three की बैजिंग मिल जाएगी, कलर्ड व्हील इसके ब्लू कलर में दिया गया है। बाकी ये साइड में एग्जॉस्ट सिस्टम के साथ आती है, दो लेवल की सीट मिल जाती है। तो इस लुक के साथ आपको yamaha कंपनी की r three मिल जाएगी। वहीं अगर आप K T M R C three ninety लेते हैं तो इसका भी लुक आप देख सकते हैं। फ्रंट में आपको कार्बन फाइबर फिनिश वाली हेडलैम्प सेक्शन मिल जाता है, जहाँ फ्रंट में वाइजर भी दिया गया है। वहीं साइड से भी इसका लुक देख सकते हैं, जहाँ पे आपको इसमें ब्लैक व्हील्स देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे के टी एम की बड़ी सी बैजिंग दी गई है, आर सी थ्री नाइन्टी की बैजिंग दी गई है, दो लेवल की सीट यहाँ पे दी गई है, मस्कुलर टैंक मिल जाता है और इसमें भी आपको साइड में एग्जॉस्ट सिस्टम देखने को मिल जाती है। तो इस लुक के साथ आपको आर सी थ्री नाइन्टी मिल जाती है। तो लुक वाइज जो आपको पसंद आए उसको ले सकते हैं। हालांकि जो आर सी थ्री नाइन्टी है इसको आने वाले समय में कुछ और कलर ऑप्शन के साथ लॉन्च किया जा सकता है, लेकिन फिलहाल अभी इस मॉडल के साथ बेची जा रही है। तो लुक वाइज जो आपको पसंद आए ले सकते हैं। इंजन स्पेक्स की अगर बात करें तो yamaha कंपनी की जो r three है three twenty one C C four stroke two cylinder liquid cooled four valve fuel injection engine के साथ आती है। वहीं K T M R C three ninety लेते हैं तो ये three seventy three point two seven C C के साथ single cylinder liquid cooled D O S C fuel injection के साथ आती है। वहीं जो r three का इंजन है ten thousand seven hundred fifty R P M पर फोर्टी टू पी एस का पावर और nine thousand R P M पर twenty nine point five N M का टॉर्क जनरेट करती है। लेकिन जो K T M R C three ninety है इसका engine nine thousand R P M पर forty three point five P S का पावर और seven thousand R P M पर थर्टी सेवन एन एम का टॉर्क जनरेट करती है। दोनों में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स भी दिया गया है। तो यहाँ पे इंजन पावर में आप डिफरेंस देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ज़्यादा power K T M R C three ninety में देखने को मिल जाती है और टॉर्क भी काफ़ी ज़्यादा आर सी थ्री नाइन्टी में दी गई है, जिसके वजह से आपको इनिशियल जो पिकअप है और टॉप एंड भी आपको आर सी थ्री नाइन्टी में ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इनके डिस्प्लेसमेंट में लगभग आपको पचास सी सी का अंतर देखने को मिल जाता है। तो इसलिए आपको ज़्यादा पावर और torque K T M R C three ninety में देखने को मिल रही है। तो इंजन पावर में आपको डिफरेंस मिल जाएगा, ज़्यादा स्पीड के साथ आपको आर सी थ्री नाइन्टी मिल जाएगी। बाकी यहाँ पे सस्पेंशन सेटअप की अगर बात करें तो yamaha r three के फ्रंट में अपसाइड डाउन फॉर्क और रियर में स्विंग आर्म मोनोक्रॉस सस्पेंशन दिया गया है। वहीं आर सी थ्री नाइन्टी लेते हैं तो इसके फ्रंट में W P F X upside down fork और रियर में W P F X ten step adjustable monoshock suspension दिया गया है। तो यहाँ पे सस्पेंशन सेटअप दोनों में आपको अपसाइड डाउन फॉर्क देखने को मिल जाता है। बाकी टायर साइज की अगर बात करें तो yamaha r three के फ्रंट में one hundred ten by seventy का सेवनटीन इंच और रियर में वन फोर्टी बाई सेवेंटी का सेवनटीन इंच के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं। वहीं आर सी थ्री नाइन्टी लेते हैं तो इसके फ्रंट में one hundred ten by seventy का सेवनटीन इंच और रियर के side one fifty by sixty का सेवनटीन इंच के टायर्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे जो चौड़े टायर्स हैं रियर के साइड थोड़े से ज़्यादा आपको आर सी थ्री नाइन्टी में देखने को मिल जाती है, तो टायर साइज में थोड़ा सा अंतर मिल जाएगा। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात करें तो r three के फ्रंट में to ninety eight M M का डिस्क ब्रेक और रियर में टू ट्वेंटी एम एम का डिस्क ब्रेक लगा हुआ है। लेकिन अगर आप आर सी थ्री नाइन्टी लेते हैं तो इसके फ्रंट में थ्री ट्वेंटी एम एम का डिस्क ब्रेक और रियर में टू थर्टी एम एम का डिस्क ब्रेक लगा हुआ है। तो ब्रेकिंग सिस्टम भी अगेन यहाँ पे के टी एम में ज़्यादा बेहतर देखने को मिल जाती है। कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं, फीचर्स में कितना डिफरेंस मिल जाता है। r three लेते हैं तो इसमें आपको डुअल चैनल का ए बी एस मिल जाएगा, लेकिन अगर आप K T M R C three ninety लेते हैं तो इसमें आपको डुअल चैनल का सुपर मोटो ए बी एस मिल जाता है। इसमें कॉर्नरिंग ए बी एस भी दिया गया है, तो ये भी आपको एक प्लस पॉइंट मिल जाता है। r three में आपको L E D headlamp setup देखने को मिल जाता है, वहीं आर सी में भी आपको L E D headlamp setup देखने को मिल जाएगा। Yamaha r three में आपको L C D fully digital display मिल जाता है, जहाँ पे gear position indicator, speed, fuel, average mileage, temperature, clock, oil indicator, trip, odometer, ये सारी जानकारी देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की डिजाइनिंग आप देख सकते हैं, बेसिक सा दिया गया है। लेकिन अगर आप आर सी थ्री नाइन्टी लेते हैं तो इसमें आपको टी एफ टी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जहाँ पे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है, जिसकी वजह से ये लुक वाइज भी काफ़ी बेहतर लगती है। तो कहीं ना कहीं थोड़े से एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ आपको यहाँ पे डिस्प्ले आर सी थ्री ninety में देखने को मिल जाती है। Yamaha कंपनी की r three में आपको इंजन किल स्विच मिल जाता है, जो कि आर सी थ्री नाइन्टी में भी दिया गया है। r three में आपको असिस्टेंट स्लीपर क्लच मिल जाता है, जो कि आर सी में भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा K T M R C three ninety में कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स और भी दिए गए हैं, जो कि आपको Yamaha कंपनी की r three में नहीं मिलेगी, जैसे कि आपको quick shifter, traction control, adjustable handle bars, ये सारी चीज़ आपको K T M R C three ninety में देखने को मिल जाती है। तो क्विक शिफ्टर, ट्रैक्शन कंट्रोल और एडजस्टेबल हैंडल बार्स ये आपको K T M R C three ninety में मिल जाता है, जो कि r three में नहीं दी गई है। तो जिसके वजह से आपको ज़्यादा फीचर्स यहाँ पे K T M R C three ninety में देखने को मिल जाती है Yamaha r three के मुकाबले में। बाकी इनके माइलेज की अगर बात करें तो इन बाइक से आप ज़्यादा माइलेज एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, फिर भी आपको इनमें आपको पच्चीस के आसपास माइलेज मिल जाएगी। r three में थोड़ी सी ज़्यादा माइलेज मिल सकती है, अट्ठाईस के आसपास, तीस के आसपास भी माइलेज मिल सकती है। लेकिन अगर आप आर सी थ्री नाइन्टी लेते हैं ट्वेंटी फाइव के आसपास माइलेज मिल जाती है। और आर सी थ्री नाइन्टी की जो टॉप स्पीड है वन सेवेंटी के एम पी एच तक चली जाती है, वहीं r three की भी टॉप स्पीड वन सिक्सटी के आसपास चली जाएगी। बाकी कुछ डायमेंशंस की अगर बात करें तो Yamaha कंपनी की जो r three है इसकी ground clearance one sixty M M है, seat height seven eighty M M है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी फोर्टीन लीटर की है, इसका जो कर्व वेट है one sixty nine के जी है। लेकिन अगर आप आर सी थ्री नाइन्टी लेते हैं तो इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है one fifty three M M है, seat height eight thirty five M M है, fuel tank capacity thirteen point five litre है और इसका जो कर्व वेट है one seventy two K G है। तो यहाँ पे जो बेहतर ग्राउंड क्लियरेंस आपको Yamaha कंपनी की r three मिल जाती है। r three की सीट हाइट भी कम है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी ज़्यादा है और वेट के मामले में भी थोड़ी सी हल्की है, तो डायमेंशंस में थोड़ी सी बेहतर आपको Yamaha r three मिल जाती है। बाकी यहाँ पे बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो सबसे पहले आपको बता दें कि प्राइसिंग में लगभग आपको एक लाख छियालीस हज़ार रुपया यानी कि लगभग डेढ़ लाख रुपए का प्राइसिंग में डिफरेंस मिल जाता है, क्योंकि Yamaha कंपनी की जो r three है इसकी ex showroom price four lakh sixty four thousand nine hundred यानी चार लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ रुपये तक रखी गई है और इसकी ऑन रोड प्राइस लगभग पाँच लाख बीस हज़ार के आसपास चली जाती है। लेकिन अगर आप K T M R C three ninety लेते हैं तो इसकी जो एक्स शोरूम प्राइस है three lakh eighteen thousand one hundred seventy four यानी तीन लाख अठारह हज़ार एक सौ तिहत्तर रुपये तक है और इसकी जो ऑन रोड प्राइस है लगभग तीन लाख छियासठ हज़ार के आसपास चली जाती है। तो इनके प्राइसिंग में आपको सबसे बड़ा डिफरेंस मिल जाएगा। आप प्राइसिंग में डिफरेंस देख सकते हैं, लगभग डेढ़ लाख रुपए तक सस्ती के टी एम कंपनी की आर सी थ्री नाइन्टी मिल रही है। हालांकि इसके पहले तक के टी एम के जो बाइक्स आते थे काफ़ी महंगे लगते थे, लेकिन अभी r three को देखकर लग रहा है कि के टी एम के बाइक्स थोड़े से सस्ते पड़ रहे हैं, क्योंकि r three की जो प्राइस है yamaha कंपनी की काफ़ी ज़्यादा रख दी गई है। इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी जितनी भी जानकारी थी मैंने अपने तरफ से यहाँ पे बता दिया, फिर भी कोई क्वेश्चन होगा तो भी पूछ सकते हैं। और अगर आप yamaha कंपनी के r three का कंपैरिजन किसी और बाइक के साथ देखना चाहते हैं तो वो भी बता सकते हैं, उसके ऊपर भी वीडियो बना दिया जाएगा। इसके बाद एम टी ज़ीरो थ्री को भी कंपनी ने इंडिया में लॉन्च किया है, तो उसको किस प्राइस में लॉन्च किया गया है उसका भी कंपैरिजन मैंने K T M three ninety Duke के साथ किया है, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं। उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन मिल जाएगा या फिर चैनल पर भी जाके आप चेक कर सकते हैं, वो भी कंपेरिजन वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो में इतना ही। Thank you friends, thanks for watching.